हेलो गाइस, चलिए आज बनाते हैं नूडल्स, वो भी एकदम हेल्दी। आप सोच रहे होंगे कि नूडल्स वो भी हेल्दी। हाँ जी, मैंने आज बनाए हैं एकदम हेल्दी नूडल्स जिसमें बहुत सारी वेजेस मिक्स की हैं। यहाँ पर मैंने ले लिए हैं वेज हक्का नूडल्स, आप देख सकते हैं। मैंने इस तरह के टू पैकेट्स लिए हैं चिंग के वेज हक्का नूडल्स। ये खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनते हैं। अब मैं क्या करूँगी, जो हमारे नूडल्स हैं उनके पैकेट कट कर लूँगी दोनों पैकेट्स को इस तरह से, और इनको मैं बीच में से ऐसे तोड़ दूँगी दो पीसेस में इस तरह से। और जब ये नूडल्स हम बनाते हैं ना, तो इन नूडल्स को हमें ज़्यादा देर तक बॉईल नहीं करना होता है, बस सिंपली हमें पानी बॉईल करना है। जब पानी में अच्छा सारा उबाल आ जाएगा, फिर हम गैस पे से अपना वेसल उतार लेंगे और उसमें हमारे नूडल्स डाल के ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए। हमें नूडल्स को बॉईल कर, नहीं करना है क्योंकि ये इंस्टेंट नूडल हैं और इनमें जो ये वाले नूडल्स हैं इनमें मैदे मैदा भी है, लेकिन साथ साथ इसमें मैदे की क्वांटिटी फिफ्टी परसेंट है और फिफ्टी परसेंट इसमें आटा और सूजी मिक्स है। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ढेर सारी वेजिस ली हैं, पनीर, शिमला मिर्च, प्याज, गाजर और गाजर, शिमला मिर्च, पनीर और साथ में लिए हैं स्प्रिंग ऑनियन और सिंपल हमारे प्याज। इतनी सारी सब्जियां डलेंगी तो अपने आप ही हमारे नूडल्स हेल्दी हो जाएंगे। किसान का फ्रेश टमाटो ले लेंगे, डार्क सोया सॉस ले लेंगे और ग्रीन चिली सॉस। ये सभी चिंग कंपनी की हैं और इनसे ये तीन सॉस इसमें जाएंगी और ये बहुत ज़्यादा यम्मी बनने वाली है। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल डाल लिया है। सबसे पहले हम डाल देंगे प्याज। प्याज को हम अच्छे से ब्राउन कर लेंगे इस तरह से, और जब प्याज हमारे हल्के हल्के ब्राउन हो जाएंगे फिर हम इसमें डाल देंगे हमारी शिमला मिर्च। देखिए अब यहाँ पर हम जब प्याज को फ्राई करते हैं, एकदम तेल ना बिल्कुल गर्म होना चाहिए और उसके बाद हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पे इन सब्जियों को भूनना है, लो फ्लेम पे नहीं। फिर हम शिमला मिर्च डाल देंगे। हमें इनको पकाना नहीं है, थोड़ा सा क्रंचीनेस में रखना है हमारी सब्जियों को। फिर यहाँ पर मैंने गाजर डाल दी है। गाजर को मैंने कद्दूकस करके डाला है इस तरह से, क्योंकि अगर हम गाजर को कद्दूकस करके डालते हैं तो बहुत ज़्यादा टेस्ट लगते हैं चाउमीन में, हमारे नूडल्स में, सॉरी। अब हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे। पनीर भी हमारा सोटे कर लेंगे अच्छे से। देखिए कितनी सारी वेजीज हैं, जितनी हमारे नूडल्स थे उतनी ही हमारी वेजीज हैं। अब मैंने यहाँ पर नूडल्स को ढक के रख दिया था पतीले में, और नूडल्स के अब भी हमारी जब सब्जियाँ सिक्सटी परसेंट कुक हो जाएंगी तब मैंने इसमें डाल दिया dark soya sauce, green chilli sauce इस तरह से, और डाल देंगे कि टमाटो सॉस। और इन तीनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी वेजिटेबल्स के साथ। देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है। जैसे मंचूरियन होता है ना, ये बिल्कुल वेज मंचूरियन लग रहा है। <laughs> लेकिन ये फ्राइड हाँ आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी टेस्टी लगेगा। और ये बहुत सुंदर हमारा जो सारी सब्ज़ियाँ मिल के तैयार हो गई हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे नूडल्स। अब बात आती है सबसे मुश्किल प्रोसेस की, इनको मिक्स करना। <laughs> इनको मिक्स करना सबसे लगता है टफ, क्योंकि एक तो ये खिले खिले बनने चाहिए, फिर इनको मिक्स करते हैं थोड़े स्टिकी हो जाते हैं, लेकिन स्टिकी ना हो इसलिए मैंने इनको ठंडे पानी में भी वॉश कर दिया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और साथ में थोड़ी सी सॉस मैंने बाद में भी ऐड करी है क्योंकि पहले कम डाली थी। अब इन सबको मैंने यहाँ पर दो बड़े स्पून ले लिए हैं और दोनों हाथों से इस तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ ताकि सारे जो वेजेस हैं, स्पाइसेस हैं और जितनी भी हमारी सॉसेज हैं सभी अच्छे से हमारे चाउमीन में मिक्स हो जाएँ। और लास्ट में ऐड कर देंगे spring onion spring onion add कर देंगे, फिर उसके बाद फिर से एक बार मिक्स कर देंगे। स्प्रिंग ऑनियन जो है हमारे नूडल्स में खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और ये हेल्दी भी होते हैं। और एक जो कलर होता है ना, ग्रीन कलर, जो गार्निशिंग में सुंदर लगता है बहुत ज़्यादा देखने में। इस तरह से हमारे नूडल्स बनकर रेडी हो गए हैं और हम कर रहे हैं इसको इंजॉय। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। देखिए अभी मैं इसको टेस्ट करके देख रही हूँ कि ये कैसे बने थे और मैंने जब इसको टेस्ट किया तो ये बिल्कुल एकदम रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी बने थे। खा के तो एकदम बिल्कुल लग ही नहीं रहा था कि मैंने बनाए, इतने ज़्यादा टेस्टी बने थे। फिर मैंने मम्मी को, मेरे हस्बैंड को, सीरत को, सभी को नूडल्स दिए और सबको भी खा के बहुत ज़्यादा मज़ा आया, सबने खूब इंजॉय किया।